Uttarakhand Bharat का सत्ताईसवां राज्य है। इसे 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से अलग कर दिया गया था और एक नया राज्य बनाया गया। Uttarakhand जिसे देवभूमि के नाम से जानते हैं, कुछ प्राचीन मंदिरों, योग विद्यालयों के लिए मशहूर है। रहस्यों और पौराणिक कथाओं की यह हिमालय भूमि हमेशा से ही यात्रियों के लिए एक आकर्षण का केंद्र रही है। चलिए आज Uttarakhand के कुछ रोचक तथ्यों के बारे में जानेंगे। Uttarakhand दो यूनेस्को विश्व धरोहर फूलों की घाटी और नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान का घर है। Uttarakhand के गढ़वाल जिले में नंदा देवी चोटी भारत की दूसरी ऊँची चोटी है। Uttarakhand का तुंगनाथ दुनिया का सबसे ऊँचा शिव मंदिर है। माना जाता है कि यह एक हज़ार साल पुराना है। महाभारत के पांडवों से जुड़ा हुआ है। Uttarakhand में पाए जाने वाले बिच्छू घास, जिसे कंडाली सियड़ के नाम से जाना जाता है, इस पौधे से बिच्छू के डंक जैसा अनुभव होने के कारण इसे बिच्छू घास कहते हैं। कृषि विज्ञान केंद्र और केंद्र हिल संस्था ने बिच्छू घास को एक वो औषधीय गुणों के लिए जागरूकता अभियान चलाया है। विशेषज्ञों के अनुसार बिच्छू घास का उजड़ने के बजाय बेकार पड़ी जमीन में इसे लगाना चाहिए। Uttarakhand के दे देहरादून में सांवली नदी गुफा के रॉबर्स केव कहा जाता है। देहरादून से लगभग आठ किलोमीटर दूर एक प्राकृतिक गुफा संरचना है, जहां नदी गुफा के अंदर बहती है। लक्ष्मण झूला ऋषिकेश। यह माना जाता है कि यह पुल उस जगह पर बनाया गया जहां लक्ष्मण ने जूट की रस्सी से गंगा पार की। बीटल्स आश्रम ऋषिकेश। बीटल्स ने 1968 में महर्षि महेश योगी के भावती ध्यान प्रशिक्षण में भाग लेने के लिए ऋषिकेश की यात्रा की। उन्होंने यहाँ तीन महीने बिताए और 48 गीतों की रचना की। सुमित्रानंद पंत, जो ज्ञानपीठ प्राप्त करने वाले पहले हिंदी कवि हैं, उनके सुझाव पर हरिवंश राय ने अपने बेटे का नाम इनकलाब से अमिताभ बच्चन रख दिया था। Uttarakhand को वीरों की भूमि भी कहा जाता है। Uttarakhand के गढ़वाल और कुमाऊं रेजिमेंट यहाँ हर साल हजारों बच्चे फौज में जाते हैं। Uttarakhand में पेड़ों को बचाने के लिए चिपको आंदोलन चलाया गया था। महात्मा गांधी जी ने Uttarakhand 1968 में महर्षि महेश योगी के भावती ध्यान प्रशिक्षण में भाग लेने के लिए ऋषिकेश की यात्रा की। उन्होंने यहाँ तीन महीने बिताए और 48 गीतों की रचना की।
सुमित्रानंद पंत, जो ज्ञानपीठ प्राप्त करने वाले पहले हिंदी कवि हैं, उनके सुझाव पर हरिवंश राय ने अपने बेटे का नाम इनकलाब से अमिताभ बच्चन रख दिया था। Uttarakhand को वीरों की भूमि भी कहा जाता है। Uttarakhand के गढ़वाल और कुमाऊं रेजिमेंट यहाँ हर साल हजारों बच्चे फौज में जाते हैं। Uttarakhand में पेड़ों को बचाने के लिए चिपको आंदोलन चलाया गया था। महात्मा गांधी जी ने Uttarakhand के बागेश्वर जनपद में स्थित कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड की संज्ञा दी। पिथौरागढ़ को मिनी कश्मीर के नाम से जाना जाता है। जड़ी बूटी के विज्ञान को समझने, उस पर शोध करने और उस पर एक्सपेरिमेंट करने के लिए यह राज्य सबसे उत्तम है। यहाँ जड़ी बूटी आयुर्वेदिक, आयुर्वेद का मुख्य घटक है। चलिए अब हम जानते हैं लाटू देवता मंदिर Uttarakhand. लाटू देवता मंदिर Uttarakhand के चमोली जिले के वान गांव के पास स्थित है। यह मंदिर लाटू देवता को समर्पित है, जो देवी देव देवी नंदा की गोद लिए भाई थे। राज्य का एक अनोखा मंदिर है क्योंकि मंदिर के अंदर किसी भी भक्त की प्रवेश अनुमति नहीं है। यहाँ तक कि पुजारी भी दीप रोशन करने के लिए आंखों पर पट्टी बांधकर मंदिर में प्रवेश करते हैं। ये मंदिर साल में एक ही बार खुलता है। मान्यता के अनुसार लोगों का मानना है कि इस मंदिर के अंदर साक्षात रूप से नागराज अपने अद्भुत मणि के साथ वास करते हैं, जिसे देखना आम लोगों के बस की बात नहीं है। पुजारी भी साक्षात विकराल नागराज को देखकर न डर जाए, इसलिए वे अपने आंखों पर पट्टी बांधते हैं। Uttarakhand के चमोली जिले में जोशीमठ के करीब 50 किलोमीटर दूर स्थित नीति गांव। इस गांव में द्रोगा द्रोणागिरी पर्वत है। इस पर्वत का इतिहास रामायण काल से जुड़ा है। मान्यता है कि श्री राम रावण युद्ध में मेघनाथ के दिव्यास्त्र लक्ष्मण मूर्छित हो गए थे, तब हनुमान जी ने द्रोणागिरी पर्वत संजीवनी बूटी लेने के लिए आए थे। यहाँ के लोग इस गांव को देवता मानते हैं, इस पर्वत को देवता मानते हैं। हनुमान जी इस पर्वत का एक हिस्सा ले आए थे, इस कारण गांव के लोग हनुमान जी की पूजा नहीं करते हैं।